देखिए प्रश्न में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है। अगर ऐसा प्रश्न मुझसे पूछा जाए तो पाँच से दस सेकंड में मैं बता दूंगा इसमें कौन बहुपद नहीं है। एक नज़र में देखेंगे ऑप्शन सी बहुपद नहीं है। तो आखिर ये चीज़ हमें कैसे समझ में आया कि ये बहुपद नहीं है? तो आप भी एग्जाम में कैसे पकड़ लेंगे कि बहुपद नहीं है? तो इसके लिए कुछ कुछ ट्रिक है, इसको ध्यान रखना है, समझ में आ जाएगा कौन बहुपद नहीं है। सबसे पहले अगर आप x square plus two x plus one, ये तो द्विघात बहुपद है, लेकिन किसी भी बहुपद का पावर यदि माइनस में दिया रहे तो समझ जाएंगे वो बहुपद नहीं है। दूसरी पहचान, बिल्कुल आप फिर कोई एक बहुपद ले लेते हैं, ठीक है, सेम बहुपद फिर ले लिए, तो अभी ये बहुपद है। अब अगर मैं रूट टू लिख दूं यहाँ तब भी ये बहुपद है। इसी रूट को अगर और बढ़ा दिया जाए x को, मतलब कोई चर अगर रूट में चला जाए तो समझ जाइए वह भी बहुपद नहीं है। ठीक, तीसरी पहचान, one by one plus one by x, कोई चर बटा के नीचे आ जाए और बराबर कुछ भी ना दिया गया हो, बराबर एक दे दें या बराबर ज़ीरो भी दे देंगे तो फिर वो बहुपद हो जाएगा। तो इस तरह से कोई संख्या लिखी गई हो जिसमें चर हर में हो तो वह भी बहुपद नहीं होगा, जैसे कि x plus one by x, ठीक है। इसी को आप two x plus one by इस तरह से अगर x रहे, चर नीचे है, हर में है और बराबर कुछ नहीं है तो बहुपद नहीं होगा। ये तीसरी पहचान है। चौथी पहचान क्या है, कोई भी बहुपद पहले आप ले लीजिए, ठीक है, और किसी भी चर का पावर यदि बट्टा में भिन्न में दिया गया हो, x का power one by two plus three x, अगर पावर बट्टे में है तो समझिए वह भी बहुपद नहीं है। इन चारों के अलावा कुछ भी दिया रहे वह बहुपद होगा। यही चारों बहुपद नहीं है। इसी चारों का पैटर्न, इसी टाइप का जो भी प्रश्न है समझ जाएंगे बहुपद नहीं है, ठीक है।